नमस्कार दोस्तों, pm kisan सम्मान निधि योजना के अंतर्गत यहाँ पे बहुत ही बड़ी गुड न्यूज़ निकल के सामने आ रही है। अब सभी किसानों को मिलेगा चौबीस हज़ार रुपये प्रति साल। क्या है पूरी खबर इस वीडियो के माध्यम से मैं आप लोगों को देने वाला हूँ। अगर आप लोग भी pm kisan सम्मान निधि योजना के अंतर्गत इस पूरी जानकारी को लेना चाहते हैं तो आप लोग इस वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक जरूर देखिए, इस वीडियो को मिस मत कीजिए। वहीं किस प्रकार संशोधन करेंगे व्हाट्सएप ग्रुप अधिकारी से संपर्क करके, ये भी जानकारी मैं इस वीडियो के माध्यम से देने वाला हूँ। दोस्तों, कमेंट के माध्यम से आप लोग ज़रूर बताइएगा कि क्या pm kisan सम्मान निधि योजना के अंतर्गत आपको लाभ मिल रहा है या नहीं मिल रहा है, ताकि एक जिनमें मुझे आंकड़े मिल जाएं कि कितने लोग अभी भी pm kisan योजना के अंतर्गत कोई भी लाभ नहीं पा रहे हैं। साथ ही साथ दोस्तों, इस वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं आप सभी नए यूजर से करूंगा गुजारिश, जिन्होंने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है उनसे मेरी रिक्वेस्ट है कि आप लोग इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें, साथ ही साथ बेल आइकन को ज़रूर दबाएं। सबसे पहले दोस्तों हम लोग देखेंगे कि आप लोग अपने व्हाट्सएप की डिटेल कैसे लेंगे अपने अधिकारियों का, ताकि आप घर बैठे अपने मोबाइल की मदद से अपने pm kisan सम्मान निधि योजना के अंतर्गत सुधार वाला काम करा सकें। तो ये जानकारी पहले ले लेंगे लोग, इसके उसके बाद हम लोग जानेंगे कि ये छब्बीस हज़ार रुपये सालाना वाली स्कीम क्या है जो कि pm kisan सम्मान निधि योजना के अंतर्गत किसानों को मिलने वाले हैं। दोस्तों चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले दोस्तों आप लोग अपना क्रोम ब्राउज़र ओपन कर लीजिए और एक नए टैब में आप लोग एक नया टैब ओपन कर लीजिए और आप लोग उसमें ओपन कर लीजिए gadgets update Hindi dot com. जैसे ही आप लोग इस वेबसाइट को ओपन करेंगे, इसका लिंक मैं वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बार में दे दूंगा। जैसे ही आप लोग इसे ओपन करेंगे आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस दिखाई देगा जहां पे आपको ढेरों सारे आर्टिकल pm kisan के संबंधित या फिर अन्य सरकारी सभी योजनाओं के संबंधित जानकारी मिल जाती है। आप लोग ऊपर देखेंगे यहाँ पे एक लिंक ब्लिंक कर रहा है प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना के संबंधित, आप लोगों को इसी पे क्लिक कर देना है। जैसे ही आप लोग इस पे क्लिक करेंगे, प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना के अंतर्गत जितने भी व्हाट्सएप ग्रुप हैं या फिर व्हाट्सएप नंबर है यहाँ पे मैंने उपलब्ध करा लिए करा दिए हैं ताकि आप लोगों को दिक्कत ना हो अपने अधिकारी को ढूंढने के लिए। तो यहाँ पे नीचे स्क्रॉल डाउन करेंगे तो यहाँ पे आप लोगों को सभी का मोबाइल नंबर आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं, मोबाइल नंबर दिया गया है। आप लोगों को अपने डिस्ट्रिक्ट या फिर ब्लॉक के हिसाब से यहाँ पर नंबर मिल जाएंगे। इन नंबरों पे आप लोगों को बात कर लेना होगा और आप लोग अपने समस्याओं का समाधान करा लेना होगा pm kisan के संबंधित। अब दोस्तों हम लोग बात करेंगे pm kisan में जो चौबीस हज़ार रुपये की राशि मिल रही है। आप लोग यहाँ पे देखेंगे बताया जा रहा है यहाँ से किसान शक्ति संघ के अध्यक्ष पुष्पेंद्र सिंह ने ग्रामीण अर्थव्यवस्था को कोरोना का कोरोना व लॉकडाउन के संकट से उबारने के लिए सरकार से 20 सूत्रीय मांग की है। उन्होंने कहा कि खाद्य सुरक्षा और भोजन की उपलब्धता सुनिश्चित करने के लिए ग्रामीणों भारत को मजबूत करता करना बहुत ज़रूरी है। उन्होंने पीएम किसान सम्मान निधि स्कीम की रकम को छः हज़ार रुपये से बढ़ाकर चौबीस हज़ार रुपये प्रति वर्ष करने की मांग की है। सिंह ने कहा कि किसानों के सभी कर्जों, किस्तों की अदायगी एक साल के लिए सस्पेंड की जाए। कच्चा तेल काफ़ी सस्ता हो गया है, इसलिए कृषि में प्रयोग वाले डीजल पर दस प्रतिशत दस रुपये प्रति लीटर सब्सिडी मिले। ये भी ये भी कहीं ना कहीं बहुत ही अच्छी स्कीम होगी अगर डीजल पे कृषि के लिए छूट मिले तो। नीचे बताया गया है, कृषि मामलों के जानकार सिंह ने कहा कि किसान क्रेडिट कार्ड की लिमिट दोगुनी करके ब्याज दर सिर्फ एक फीसदी रखी जाए। अभी इसकी लिमिट तीन लाख रुपए है और समय पर पैसे चुकाने पर चार फीसदी का ब्याज देना पड़ता है। देश में करीब सात करोड़ किसानों के पास केसीसी कार्ड है। अन्य मांगों मांगे जिससे सुधरेगी किसानों की स्थिति। कच्चा तेल सस्ता होने, रासायनिक उर्वरकों के दाम गिर जाते हैं, इसलिए पोटास और डीएपी खाद 25 प्रतिशत की छूट मिले। लॉकडाउन के लॉकडाउन से किसानों की आमदनी गिर गई है, इसलिए सरकार रबी की सारी फसलों की पूरी खरीद सुनिश्चित कर 250 से 500 रुपये प्रति क्विंटल का बोनस दे। यही नीचे स्क्रॉल डाउन करेंगे तो इसके संबंधित और भी कुछ जानकारी मिल जाएगी। सभी जनधन खातों में अगले तीन माह तक एक एक हज़ार रुपये प्रति माह भेजें। मनरेगा मजदूरों को कृषि कार्य में लगाया जाए। आधार कार्ड को राशन कार्ड का दर्जा देकर कहीं से भी राशन का कोटा लेने की अनुमति दे। कृषि कार्यों ग्रामीणों क्षेत्रों में बिजली रेट आधे किए जाएं। फरवरी के फरवरी के मूल्यों पर ही किसान का सारा उपलब्ध दूध खरीदा जाए। इस दूध और दुग्ध उत्पादों को गरीबों, मरीजों, बच्चों, क्वारंटाइन केंद्रों में बांटा जाए। गन्ना किसान का सारा गन्ना खरीद कर तुरंत सारा बकाया भुगतान किया जाए। फल सब्जी की खेती करने वाले किसानों को मजदूर और बाजार उपलब्ध करवाया जाए। मुर्गी पालन, मत्स्य पालन व अन्य पशुपालन कर रहे किसानों की सप्लाई चेन, बिक्री की व्यवस्था को सुचारू रूप से चलाया जाए। तो यहाँ पे देखेंगे बहुत सारे मांगों को यहाँ पे रखा गया है। अगर ये सभी मांगें पूरी हो जाती हैं तो कहीं ना कहीं जो भी किसान हैं उनके जीवन में खुशहाली फिर से आ जाएगी और उनको इस लॉकडाउन के अंतर्गत ज़्यादा समस्या का सामना नहीं करना पड़ेगा। क्योंकि दोस्तों आप लोगों को पता होगा कि भारत एक किसान किसान यहाँ पे देख देख लेते हैं लोग, ठीक है दोस्तों, आप लोगों को पता होगा कि भारत एक किसान प्रधान देश है, जहाँ की अर्थव्यवस्था किसानों पे ही निर्भर होती है हर स्तर से, क्योंकि दोस्तों अगर खेती बाड़ी ही नहीं होगा तो कहीं ना कहीं अन्न आपको नहीं मिलेगा। तो दोस्तों ये जानकारी कैसी लगी वीडियो के माध्यम से कमेंट करके जरूर बताइएगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें, शेयर करें और इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। सो thanks, जय हिंद, वंदे मातरम।